देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारे सामने। A girl can finish a book in twenty five days if she reads eighteen pages of it every day. How many days will she take to finish it if she reads fifteen pages per day? कोई गर्ल है, एक बुक को 25 डेज में फिनिश कर देती है अगर उसने पेजेस पढ़े 18 डेली। 18 पेजेस डेली पढ़ेगी, बुक कितने दिन में फिनिश होगी? 25 डेज में। कह रहा है कितने डेज लगेंगे अगर वो 15 पेजेस पर डे पढ़ने लगे। तो आपको मालूम है कि ये भी इन्वर्स वेरिएशन का क्वेश्चन है। अगर वो पेजेस की काउंटिंग डेली बढ़ा देगी तो बुक जल्दी फिनिश हो जाएगी, है ना। तो आप इसको कैसे लिखेंगे? नंबर ऑफ पेजेस और इधर लिखें क्या? डेज। कितने पेजेस पढ़ती है और कितने डेज में। तो देखिए क्या लिखा है, 25 डेज में 18 पेजेस, तो 18 पेजेस, डेज कितने? 25। फिर वो पूछ रहा है हाउ मेनी डेज, डेज के, डेज के कॉलम में आपको क्या लिखना है? एक्स। हाउ मेनी डेज अगर 15 पेजेस एवरी डे, तो यहाँ पेजेस कितना है? 15। आप जानते हैं ये क्वेश्चन किसका है? इनवर्स वेरिएशन का। तो आपको क्या करना है, आप पहले 18 अपॉन 15 लिख दें और इसमें फ्रैक्शन को क्या कर दें, पलट दें, equals to x upon 25। Cross multiply करें तो 18 into twenty five equals to x into fifteen. Cross multiply कर दिया, हमें चाहिए एक्स की वैल्यू, तो ये 15 इसके डिवाइड में जाएगा, तो 18 इंटू ट्वेंटी फाइव अपॉन 15, ये वैल्यू किसकी निकल के आ रही है? एक्स की। कट करें, मैं फाइव थ्री के टेबल से कट कर रहा हूँ इसको, तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन और थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। फाइव के टेबल से दोनों कट हो रहे हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी। तो थर्टी क्या है? एक्स क्या था? एक्स था डेज, एक्स की वैल्यू थर्टी आई है, थर्टी डेज लगेंगे। तो आप कहोगे she will finish the book in thirty days. कब? जब ये कितने पेजेस डेली पढ़ेगी? 15 पेजेस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलें।